तो चलिए दोस्तों समझते हैं कि QUADRATICE EQUATION क्या होता है, QUADRATICE EQUATION के रूट हम कैसे फाइंड आउट करते हैं, QUADRATICE EQUATION के जो रूट्स होते हैं उनका नेचर हम कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, कोफिशिएंट क्या होता है। तो चलिए हम देखते हैं कि QUADRATICE EQUATION क्या होता है। सबसे पहले अगर यहाँ पे हम कोई एक्सप्रेशन, यहाँ पे जो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन होता है a x square plus b x plus c के फॉर्म का, उसको हम कहते हैं QUADRATICE EQUATION। तो जहाँ पे जो a comma b comma c ये बिलोंग करते हैं आर से, मतलब a comma b comma c belong करते हैं रियल नंबर से, where a not equal to zero. Zero क्यों नहीं होगा? क्योंकि अगर हम यहाँ पे a equal to zero put कर देते हैं तो ये टर्म जीरो हो जाएगा। जीरो हो जाने के बाद ये b x plus c equal to zero बन जाएगा, जो कि लीनियर इक्वेशन बन जाएगा। इसलिए हम a equal to a not equal to zero लेंगे। अब चलिए बात करते हैं कि इसका जो हम इसमें डिस्क्रिमिनेंट की बात करते हैं वो डिस्क्रिमिनेंट क्या होता है। डिस्क्रिमिनेंट को हम जनरली डी से रिप्रेजेंट करते हैं और डी इक्वल टू होता है b square minus four a c, d square minus four a c. A B C क्या है? कोफिशिएंट है QUADRATICE EQUATION के। अब डिस्क्रिमिनेंट को हम डेल्टा से भी रिप्रेजेंट करते हैं, delta delta equal to b square minus four a c होता है। ओके, अब इस डिस्क्रिमिनेंट का काम क्या है, डिस्क्रिमिनेंट का काम क्या है, चलिए हम बात कर लेते हैं। अगर डिस्क्रिमिनेंट, डिस्क्रिमिनेंट डी की, discriminant d, discriminant d is greater than zero, if discriminant d is greater than zero, जो रूट्स मान लीजिए अल्फा और बीटा आते हैं तो रूट्स क्या हो जाएँगे, रूट्स क्या हो जाएँगे, रियल और डिस्टिंक्ट हो जाएँगे, real and distinct, real and distinct हो जाएँगे। पहला केस यहाँ पे हो जाएगा अगर if d is greater than zero और रूट्स क्या है, अल्फा एंड बीटा है, अल्फा एंड बीटा है, तो रूट्स क्या हो जाएँगे, real and distinct. If number second case है, यहाँ पे नंबर बी केस है, बी केस में अगर डी इक्वल टू जीरो है, डी इक्वल टू जीरो तो, डी इक्वल टू अगर जीरो है तो तब रूट्स क्या होंगे, उनका नेचर क्या होगा, then roots are equal, roots equal हो जाएँगे, roots are equal at d, d equal to d equal to zero के। नंबर सी पॉइंट है, if d, d is less than zero then roots क्या हो जाएँगे, roots are, roots are imaginary, roots क्या हो जाएँगे, इमेजिनरी हो जाएँगे। तो डिस्क्रिमिनेंट का काम क्या होता है, डिस्क्रिमिनेंट से हम, हम जो QUADRATIC EQUATION होता है उसके जो रूट्स होते हैं, रूट से हम रूट्स होते हैं उनका नेचर फाइंड आउट करते हैं। तो रूट्स क्या होता है, मान लीजिए ये जो यहाँ पे QUADRATIC EQUATION लिखी हुई है, तो जो रूट्स होता है वो कोई रियल और कॉम्प्लेक्स नंबर होता है जो इसमें सेटिस्फाई करता है। यदि मान लीजिए रूट्स क्या है, equal to, equal to alpha है, तो हम इस इक्वेशन नंबर मान लीजिए इक्वेशन नंबर फर्स्ट है, इस इक्वेशन में हम पुट करेंगे A alpha square plus B alpha plus C equal to zero, मतलब जीरो आ जाएगा। ओके, अब हम रूट्स कैसे निकालेंगे? रूट्स निकालने के एक सिंपल सा फार्मूला है, x equal to minus b plus minus under root b square minus four a c by two a होता है। B square minus b plus minus under root b square minus four a c by two a होता है, where a b c are the coefficient of the QUADRATICE EQUATION। चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इसमें आपको QUADRATICE EQUATION समझ में आया होगा। इसके रूट्स कैसे फाइंड आउट करते हैं ये चीज़ें समझ में आई होंगी। मिलेंगे ही।